श्रीकार वेलकम नमस्कार दियर स्टुडेंट्स तुडेज वीडियो और माई चैनल जानकरी हिद इस अबाउट अकाउंटिंग एक्वेशन्स मैसेल्फ हिद अभिलाशी शर्मा तहां आज जड़ा कॉंसेप्ट आसे डिस्कस करांगे वो अकाउंटिंग एक्वेशन्स दा जो प्रेक्टिकल रूफ है किस तरह बिज्स ट्राइक्शन्स अकाउंटिंग एक्वेशन्स दे भीचे प्रेक्टिकली असी उना नूं इन्वालों कर दें किस तरह फूतिन किता जनदा होते तांकि साइवे एक्जामों सोंद्र नेमेरिकल क्वेश्टब से उते हों तिसे बहुत जल्दों क्वेश्चन्स नों काल कर सकते हैं वेरी इंपॉर्टेन एंफरमेशन ज़सी दिस यालो वाक्स आई हाव मैंशन इट जेकर अकाउंटिंग क्वेश्चन दे बेसिक कंसेप्ट नों देखने हैं ठीक इस सो पहला इस शिक्स्टीन नंबर दे उपर मैं एक वी बड़ी डिटेल देवीच अकाउंटिंग एक्वेशन इकुटी इन वारी डिटेल देवीच उस वीडिए देविच दस्या है ते आज दा जो टॉपिक है बिजनस ट्राइक्शन या ने मेरिकल कुश्चिंस दा अकाउंटिंग एक्वेश्चिंस देवीच किस तरह वोदा रिजालव कर देयां सी उन्हों कि में सालव कि था यंदा है उन्हों अपा देखांगे लेट्स मूव है विद्मी विद्टू देज्ट टॉपिक आए एंग के ऐसे सी से वह इसमार नहीं करांगा काउंटिंगे के कहारी है युद्टूण सारे नों पता है युद्टू लाइविल्टी याँ Tota लाइव विल्टी ञूँना है एकुटी जो किता है इकुटी मेंस Capital ट्रॉस लाइव विल्टी कैपिटल प्लस। यूप एक्सरनल एकुटी दा मतलो होगा लाइविल्टी क्रेडिटर्स बिल पेवर लोन ए सारी एक्सरनल एकुटी दा हिस्सा ने जनों टोटल लाइविल्टी आनाम भी दे सकते हैं नेक्स्ट वान अकाउंटिंग एक्वेशन सब्सक्राइब करांगे कैपिटल प्लस लाइविल्टीज इस इकोईल तू एसे त्यान रख्यों सारिया यह लाइविल्टीज ने असी ओभी इंक्लूड करांगे केडियां केडियां जी में क्रेडिटर्स ने बिल्स पेवर है बै सब्सक्राइब करें यह लाइविल्टीज के सकते हैं अधर दैन कैपिटल ओके इस एक्वेशन ते बेसे त्यासी नेमेडिकल कर दें क्लियर हो गया ना आओ हो रग्ये बाद दें यह सब्सक्राइब करने निमेडिकली कुछ की पॉइंट्स ने जे कर तुसी इना नुपकर लिया दैने इस गोइंग तो वी वैरी इजी जसी दिस दिस एक्स पाइंस और लॉस मीन्स दिक्रीज इन कैपिटल एत्यान रख्यों क्योंकि अक्वेशन जा मदलम मैं की दस है total of assets is equal to capital plus liabilities फिर जेकर business transactions दे वीच कोई expenses होंदा है कोई loss होंदा है कोई income होंदी है gain होंदी है उना दा की करते हैं भी yes ओदे वर ये key point ने से आनल देख्यो any expenses और loss means decrease in capital जेकर business दा कोई expenses या loss हो रहे है ये दा मतलब capital कट रही है कारण सुनो business दे सारे expenses या loss जिनने जादा होई जानके business दा profit उना कट जन्द है this means जड़ा profit बिजनस अपने कोल रखदा नहीं ओ बिजनस दे जड़ा owner है ओदे कोल जान्द है ओदी capital चैड़ हो जन्द है लेकिन जी expenses या loss हो रहे होंदा नेचरली होदा profit कट रहे है this means capital कट रहे है okay second point any income gain और profit means increase in capital यह सेता समझ गए होगे जेकर कोई income है कोई गेन है जा profit business transactions दे बिचे शोग किता गया ना नेचरली यह दा मतलब जड़ो income हो रही है ता business दे profit बाद रहे है profit बदन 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 दा मतलब अधी capital अडिशन होनी है capital वज जानी है profit capital चैड़ हों देने जिनना भी कोई transaction जेकर कोई income गेन जा profit ना ले चरड़ है इच्वील इंक्रीज इन इच्वील इंक्रीज इन इंक्रीज इन क्यापिटल दे विचे वादा होएगा त्यान रख्यों खर्चन दा मतलब capital minus business दे विचे profit income जा गेन दा मतलब capital plus okay next one very important issue हो रहे credit purchase means increase in creditors त्यान रख्यों जदों business ने जदों सी accounting equations देखांगे business transaction नों शो करने रही जेकर credit purchase किती जा रही है this means creditors वद्रेने कारण जदों आसी purchase कर दे है payment आसी नहीं किती तब किसे नों सा payment करनी है तब business दे creditors create होंगे ना creditors increase हो जन्दे ने एक अलत्यान रख्यान रख्यागे next one credit sale means increase in debtors yes जदों भी sale होंदी है असी credit sale करती पैसे ता आने सी पर आई नहीं असी किसे तर लेने ने जिना तो असी पैसे लेने ने व बिजनस दे debtors this means जदों भी credit sale होएगी ता debtors increase होंगे ओके creditors आनूं पता है liabilities आपार्ट होने ने debtors assets आपार्ट होने एक त्यान एवी रखो आफ्टर इच ट्रांजक्शन और गूप आफ्ट्रांजक्शन वी गॉट्ट एए की ए accounting equation हल ट्रांजक्शन दो बार असी accounting equation प्रापत करांगे तो numerical question करांगे केड़ी accounting equation जिस ये शो हो रहा होएगा total of assets is equal to total of total liabilities total liabilities means liabilities other liabilities plus capital okay हर business transactions और बात साजन अकाउंटिंग equation मिलेगी कि यस डियो स्टुड़न उन्हों चाइम आगे जिसा तुसे इंतजार कर रहे सी बड़ा easy concept है एक वरी जेकर दिमांग्श पहागया इन्हों सारे नों ना देखो जो मैं कहूंगा सिर्फ उन्हों देखना क्योंकि इत्थे mention करने लिए जाता आसी blackboard class देविच यूज करिए या इक way out सी जित्थे मैं show करूंगा सिर्फ उन्हों चीजान नों देखो सब तो पहला जदो आसी इस तरह accounting equations देविच किसे चीज नों दिखाना है तो सानू clear होवे ओधा format की में होईगा इत्था सानू सारे नों पता है left side से जो आसी दिखामांगे पहला आसे शो करांगे थे राइट साइड थे लाइवेटीज एथे असी description लिखांगे किसे भी transaction दा description दा मतलो दा वीरवा description शो करांगे ताकि ये थे असी उदा transaction देवारे लिख सके कि what about transaction is करी transaction है का देवारे एक तुसी देख रहे होगे cash machinery goods stock capital एत्यान रुखो मेरी गल्थ यानल सुनों लाइवेटीज देवीच बैसिकली जिन्नियावी टाइप दी लाइवेटीज होने या capital तो इलावा ओ आसी ट्राइक्शन देख और लिए जिन्नियावी लाइवेटीज दानेंगे ओ असी इत्थे लिख दे जामागे इसे तरह जिन्ने टाइप दिया एसर्स क्रियेट हों दियां जानेगी है बिजनस बना एक्शन दे नाल वह असी एसर्स दे नीचे थे कॉलंब बनांदे चला जामागे जिम्हें मैं थे बनाए विने cash machinery goods stock एह पहला नहीं बनाणगे सब्सक्राइब अपने पेज नों हाफ कर लेना है एसर्स थोड़ियां जादा हूं दियाने जोनली देखन चाहे है तो थोड़ा पार्ड पहला डिस्क्रिप्शन दे वारे लिखके बाकी हो दे हाफ आफ पार बना ले जिम्हें रेड लाइन शो कर रही है कि यसी हाफ करता ह ले तो हुन एक लाइन थी चर्ड देनी है एसर्स था लाइविल्टीज किन्या किन्या बन रही हाने उना लुझा देले सब्सक्राइब पहला ट्रांजेक्शन देखो पर शो किता गया है शोड़ा इफेक्ट ओफ राजेक्शन देविच एफेक्ट शो करना है पहली यह ट्रांजेक्शन देखो एस ने बिजनस स्टाड की था इता हूं कैश लेके आया फोटी थाउजन एक मिशिनरी ट्वेंटी थाउजन दी इस मींज यह नूँ शो की में करना है ते आना लेक्ट नंबर फरस्ट मैं शो कर रहे है नंबर इक पाकी कैपिटल इंट्रोड्य इस से अपनी सब्सक्राइब कुछ भी लिख सकते हो जिनक स्पेस है यह नूँ शो कर सकते हो के बिजनस स्टाड़ड विद कैश अंड मिशिनरी यह लिख सकते हो गल इक कोई है हूं त्यार ना देखो किन्ने अकाउंट इफेक्टर हुए इस ट्रांजेक्शन देखर के एक कैश मिशिनरी कैपिटार सब तो अपहला में थे कैश लिखिया इस दुसी लिखना है इस तरह कैश फिर एक नमाई एसस क्रिएट होगी ओकेड़ी है फिर मिशिनरी मिशिनरी भी लिखता जी ते लाइविल्टी साइड ते यासे एक नमा अकाउंट क्रेट किता है यह जरू मिशिनरी के नहीं आई 20,000 ते कैपिटल के नहीं होगी 60,000 सारे इंक्रीज होगे कैश भी मिशिनरी भी कैपिटल ओके हाई एक ट्राजक्शन होगी हूना से अकाउंटिंग एक्वेशन बनागाँगी फिर्स्ट एकाउंटिंग एक्वेशन की बानगी एए इड़ा मला अका करो थोड़ा जा ना क्रेडिटर जने हाजे फॉर्सकेशन देवीचे कपिटल ही है सिकश्टी थाउजन हुँदेखो मैं क्या यह दूनों साइड भर हर रोपीज़ थाउजन दौब आज एसे तोटल के नहीं की नाम नहीं दीता विया जिस्तों पर्चेश किते हैं सप्लायर दा नाम नहीं तक कैस्ट ट्राइक्शन है दो अकाउंट इफेक्टर हो गई इतना जैसी जर्नल एंट्रीज कर दें उते पर्चेश करने हैं पर बिजनस से बीच गुर्स या स्टॉक आ गया इही कारण है त्य इस पर्चेश किती हैं तांसाड़ा कैस्ट जड़ा गया बिजनस जड़ा 40,000 सी वह 5000 की हो गया उस्टों माइनस हो गया ते बिजनस से स्टॉक आ गया गुर्स आ गया तां गुर्स दे विच की करता सी प्लस 5000 हूं देखो कैपिटल ले दे कोई इंपक्त नी मिशिनरी दे को इंपक्त नहीं तां होते आसी जीरो भी शो कर सकते हैं एठेवी जीरो एठेवी जीरो या ब्लैंक शो कर तो जानल मतलब एथे कोई इंपक्त नहीं इस त्रांजक्शन दा दो अकॉंट ते इफेक्ट पर एक कैश से गुर्स प्लस हो गया परचेस किती हैं ने कैश माइनस ह हो गया क्योंगी कैशनल पेमेंट किती है सेकेंड अकाउंटिंग एक्वेशन देखो 40,000 कैश पहला सी 5,000 माइनस किता तां कैश किना रहेगा 35,000 मिशिनरी पहला भी 20,000 सी नमा कुछ नहीं हैगा तब मिशिनरी दी वैल्यू 20,000 दी है ते साड़े को नमी आसे ठागी ओके गुर्ण से स्टॉक 5,000 एसे तरह साथ यहां लाइविल्टी देखो कैपिटल देखो कोई इंपेक्ट नहीं है गा जीरो पहलना 60,000 सी कैपिटल हुन भी 60,000 सा सेकेंड अकाउंटिंग इंक्वेशन चे एक्ष्ट जा टोल जदों की था 35, 20,000 और 5,000 वन गया 60,000 ते गुड समझ लग्या थर्ड देखो वेज़े त्यानल थर्ड उपर मैं ट्राजेक्शन लिखिया स्काइश देखो यह थे ब्लू कलर ना थर्ड ट्राजेक्शन पर्चेस गुड्स ओन क्रेडिट रूपीज 5,000 फ्रॉम मोहिट मोहिट तो गुड्स पर्चेस गिटिया जी क् क्रेडिट गुड्स पर्चेस गितियां गुड्स आ गयां एकता साधियां गुड्स इंक्रीज हो गी देखो थाहीं मैं गुड्स दे नीचे थर्ड राजेक्शन दे विछ देखो की शोगिता है 4,000 प्लस योंकि 4000 पर्चेस कर लियां दूसरा मोहिट होए सोहिट होए सुरि था महां 4,000 ते क्रेड़ीटर एथे क्रेड़ ओगया क्लियर हो गया हुन ना था कैश थे कोई impact इत्थे की शो करता डैश मिश्चनर थे भी कोई impact नहीं थे कैपिटल दे भी कोई इंपक्त नहीं इफेक्ट के थे पर गुड्स दे एक क्रेडिटर क्रियेट हो गया मोहित सी जड़ा ओके थर्ड अकाउंटरिंग एक्वेशन की बनगी कैश साड़ा 35,000 सी हुन फे 35,000 कोई असर नहीं हो एक चेंज नहीं हैगा मिशिनरी 20 सी फे 20 गुड्स पहले हैं 5000 सी 4000 प्लस हो यहां गुड्स बनेंगे 9000 क्रेडिटर साड़ा नमई लाइविल्टी आगी एथे लिख लेना सी ताहीं देखो मैं शुरूच लिखता सी पर इस ट क्रेडिटर से टोटल लाइविल्टी जे कोई होर क्रेट होएगा ओवी अपने से प्लस करके लिखतांगे ओके गुड्स पर्चेस्ट क्रेडिट सी एक ताहं क्रेडिटर क्रेडिट होगे 4000 दे 4000 दे गुड्स आगियां ताहं इक्वेशन की बन की साड़े को इमेंजी में त कुछ भी नहीं हगा ने लाता कैपिटल लोही 60000 दुनों सहीधा टोटल करो 3529 64000 लाइविल्टी भी 64004 प्लियर हो गया ना अकाउंटिंगेशन मीन्स इकॉल बैलन्स फॉर्थ सोल गुड्स रूपीज 3,000 गुड्स सेल करती हैं दो अकाउंटी फेक्टर होगे कैश सेल है कि हो गया था कैश सेल कीति हैं काईश आ गया कईश करती ने की सेल कीती है क्योंकि हम पर सेल कर दो नहीं करती हैं दूसरे पास से एक बाटा नहीं हो गया माइनस देख होता ही थे मैं नेकिटिटीव लगता साइंश गिता है माइनस था बाकी किसे एकाउंटे कोई इफेक्ट नहीं फोर्थ अकाउंटिंग एक्वेशन की बन गी 35 प्लस 338,000 कैश हो गया मिशिनरी सेम 20,000 गुड्स 9,000 चर्ण 3,000 तसी माइनस की दियां 6,000 रह गया क्रेडिटर सेम 4,000, कैपिटल सेम 60,000, दोनों साइधा टोटल गिना हो गया 64,000 यू कें जागे एह है फोर्थ अकाउंटिंग एक्वेशन समझ लग गया अराम नहीं सुच्छे दा परफॉर्म हुन ए बैलंस ही कवरी देख लो 4, क्योंकि पेश साड़ा पार गया, नेक्स रपका सक्रीन दे जा रहे है ता एह ही बैलंस अग्या सी पिक करांगे, होर कुछ ट्राजक्शन शो कर दें 38, 26, फिर लाइविल्टी गीन है 4,000, नेक्स पेश से देखो यह स्टुडेंट, एसेट साड़े कोल कैश मेशिनरी स्टॉक एट इन्नी चल रही हैं सी लाइविल्टी क्रेडिटर एंड कैपिटल देख रहे होंगे आद डेटर क्यों पाता, अगे वेट करो, ट्राजक्शन होएगी साड़े कोल कोई ना होई, हुन नीचे मैं ट्राजक जोड़े सोल्ड ओन क्रेडिट टू अमित त्री थाज़े अमित नूट्य धूटेट सेल कर थीया त्यांनाल अमित नूट्य सेल केतीया ने च्रेट ने कैश नहीं आया सड़ा डेटर क्रियेट हो गया, यह मैंशन वन मोर एसेट इसे देको एक्र एसेट 2 इंक्रीज होगी, डाइटर्ज ओके जिनिया एक्रेश इंक्रेश होई जानेगे ऐसे ऐसे प्लस-प्लस करके एक्रेश साइट दें मैंशन करांगे जी लाइविल्टीज ग्रेट हो नहीं है या था लाइविल्टीज जी मैं क्रेडिटर रहे है थे बिल पेवल लोन असी वह भी यह थे शो अपने इस ट्रांजेक्शन देखिए गुड्स ओल और क्रेडिट गुड्स सेल किती है गुड्स माइनस हो गया संदा स्टोक कड़ गया थ्री साउदन नाट डैटर्स इंक्रीज होगे अमित क्योंकि जदों सी पार्चेस कर दें क्रेडिट हो तों क्रेडिटर इंक्रीज हो है चींज की होया स्टोक प्रहलां 6,000 सी 3,000 माइनस स्टोक सेहए 3,000 को टैर्स नमेढ़ी एस क्रेड होगी 3,000 तोन साइडूस तोसी टोटल करके देखो 64,000 lanes से ऐल हो और नेक्स देखो रेंट पेड रूपीज 1,000 रेंट पे करने थी फा एक्सपेंसी जो तो भी अक्सपेंसी होने पेड्स ते यह एक ना कैश कर गया, एक मैं दूसर जानौ की पॉइंट से वीच एक्सपेंसी होना, मसलों प्रोफिट करना मनलों कैपिटल कर दे खुब्स हों सब्सक्राइब करता सी कैश करके 37 सेवन मिशिनरी स्टोक डेटर्स क्रेटर्टर्स ओकर यह थे聲 nil- similar Ausland immune ऐसी डैश डैश माइनस ब्लैंक दिखाया माइनस निए ब्लैंक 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 शो करता जीrepresented कैपिटल के नहीं होगी 59000 उपके नेक्समां इंट्रेस्टरंस रूपीς 2000 इस इंट्रस्ट मिलें इंकम होगी कैश आ गया कैश 2,000 एड हो गया जिनना इंकम हों दिया कैपिटल इंक्रीज हो जन दिया है कैपिटल प्लस 2,000 होगी देखो यह थे पिंक वाले बॉक्स से भी नमी एकाउंटरिंग एक्वेशन कितनी बनगी 37 प्लस 239,000 मिशिनरी स्टाउक डैटर क्राइटर सेम रहे उते कुई चेंज है नी ते कैपिटल 2,000 होगी 61,000 लास्ट वन रूपीज 1,000 फ्रों अमित अमित नूँ असी भी सेल किती सी ताड़ा डैटर सी उस तो 1,000 मिल गए क्लियर हो गया 1,000 सानूं अमित नूँ प्रापत होगे एक ना कैश आ गया कैशर सीट फ्रों अमित कैशर सीट 1,000 एड हो गया कैश देविच ओके एक साथे डैटर 3,000 सी उस तो 1,000 ती उने पेमेंट करती था डैटर साथे होगे कट अगे तां डैटर माइनस 1,000 बाक्की किसे अकाउंट होते कोई इंपक्त नी तां फाइनल अकाउंटिंग एक्वेशन देखिया जी कि वनी 399 प्लस 1 40,000 कैश मिशिनरी 20,000 स्टोग 3,000 कोई चेंज नी है का दोना देविच डैटर माइनस 1,000 के ते 2,000 रहागे इच एक्सटोटल भी 65,000 लाइविल्टी जाटल भी 65,000 दैट इस दा एक्स्प्रेशन ओव अकाउंटिंग ट्राजेक्शन बिजनस ट्राजेक्शन इन अकाउंटिंग एक्वेशन क्लियर हो गया ना पिशेंसली सोचो इनू ट्राफ नहीं है स्ट्रेप वाइज अगे बद दिखा रहे हैं तुसी जाम देवी चापने लिए एक्साइज आगी है दर लाइविल्टी प्लस कैपिटल आगी इसे कैश है स्टॉक है एक्स्रेशन एदर क्रेडिटर है आउस्टेंडिंग रेंट है आउस्टेंडिंग एक्सपेंसिज भी लाइविल्टी होंदेने अप सब्सक्राइब करांगे कैपिटल है जी में इसे कैप बिजनस शुरू की ता फिफ्टी थाउदेंड प्लस त्रियाल कैश ते गूर्ज ने थर्टी थाउदेंड दिया अकाउंटिंग एक्वेशन फस्ट ए आगी इसे तरह सेकिंड एसे तरह थर्ड फाइनल मैं तो नों समझा चुक है I think the concept is quite clear now so students I think all concept is clear इस वीडियो दे भी जड़ा पार नहीं clear थे वापिस जाओ जे कर फिर भी कलियर नहीं तां तुसी अकाउंटिंग एक्वेशन ते concept नों इस तो पहला वारी वीडियो ची भी देखो इस वीडियो दे उस हिससे जाके समझेंदी कोश्च करो नीचे comment box लिखो I will try to answer समझ ला गया ते एक वीडियो नो like and share करो जे चैनल subscribe नहीं कीता देन subscribe I will be here with a new video on different concept of accountancy and many more till then thank you very much